Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs discussion. तो गाइस आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट CurrentAffairs बनेंगे उन सभी CurrentAffairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है, उस लिंक के थ्रू आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल तक पहुँच जाओगे। अगर इस तरीके से आपको वो टेलीग्राम चैनल नहीं मिलता है तो एक बहुत सिंपल तरीका है, डायरेक्टली टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको ये वाला चैनल मिलेगा। यहाँ से आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। साथ ही साथ में अगर आप लोग मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे जा सकते हो और अगेन वहाँ पर जाकर आपको सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education, आपको ये वाला प्रोफाइल मिलेगा। यहाँ पे कनेक्ट कर कर अपनी क्वेरीज को मेरे साथ में डिस्कस कर पाओगे। चलो फिर स्टार्ट करते हैं आज के डिस्कशन को। काफ़ी इंटरेस्टिंग सा डिस्कशन रहने वाला है। कुछ रेलिवेंट आर्टिकल्स को हम लोग कवर करेंगे जो कि अलग अलग न्यूज़पेपर के अंदर आए हुए थे। जैसा आज का सबसे पहला आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, हम डिस्कस करने वाले हैं डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन इन इंडिया के बारे में। अब नाम ही काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, लेकिन इसको ऑब्वियसली बात हम सिंप्लीफाई करके सारी चीज़ों को समझेंगे। आपने गवर्नमेंट के बारे में डेफिनेटली सुना है। जब गवर्नमेंट की बात करते हैं तो यूनियन लेवल पर आपको देखने को मिलेगी, स्टेट लेवल पर आपको देखने को मिलेगी और साथ ही साथ में आपको लोकल लेवल पर देखने को मिलेगी। तो हम लोग लोकल लेवल वाली गवर्नमेंट के बारे में डिस्कशन करेंगे, पंचायती राज के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो काफ़ी रेलिवेंट आर्टिकल है। अच्छा, ये आर्टिकल कहाँ पर पब्लिश हुआ था? The Hindu के अंदर इसके ऊपर एक एडिटोरियल आया था और उसके साथ साथ Indian Express के अंदर इस आर्टिकल को पब्लिश किया गया था। इस वजह से इस आर्टिकल को लिया गया है। यह आर्टिकल आपके एग्जाम में, हमारे सिलेबस में कहाँ पे लिंक किया जा सकता है, तो जीएस पेपर नंबर टू के अंदर आपको ये दो टॉपिक देखने को मिलेंगे, लोकल सेल्फ गवर्नेंस और कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। इन दोनों ही टॉपिक से आप लोग इस पर्टिकुलर आर्टिकल को लिंक कर पाओगे। पहली चीज़, आखिरकार न्यूज़ क्या है, हम लोग इसको समझते हैं। देखो यहाँ पे बोला जा रहा है कि अभी देखो सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट थे, यानी कि सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ, तिहत्तरवा और चौहत्तरवा जो संविधान संशोधन हुआ था ना, इसको पास हुए हुए लगभग तीन तीस साल हो चुके हैं, थर्टी ईयर्स हो चुके हैं। लेकिन उसके बावजूद भी आप देखोगे तो करंट टाइम पर जो हमारा पर्पस था इन संशोधन को करने का, वो पर्पस पूरा नहीं हो पा रहा है। वो पर्पस था हमारा कि हम कंट्री के अंदर, हमारे देश में डिसेंट्रलाइजेशन कर दें। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या है, मैं आपको एक पिक्चर के माध्यम से समझाने की पहले कोशिश करता हूँ। आपने दो टर्म सुनी होंगी, एक होता है सेंट्रलाइजेशन और एक होता है डिसेंट्रलाइजेशन। सेंट्रलाइजेशन मतलब एक ही के हाथ में सारी पावर्स होना, एक ही व्यक्ति यहाँ पर सभी को रेगुलेट कर कर सभी को कंट्रोल करेगा, सभी को चलाएगा, तो वो तो होता है सेंट्रलाइजेशन। या फिर आप कह सकते हो कि यहाँ पर अगर हम एग्जाम्पल के तौर पर अपने आर्टिकल से रिलेट करके समझें तो केंद्र सरकार के पास में सारी पावर होना, बाकी किसी के पास में पावर ना होना, ये क्या कहलाया जाएगा, सेंट्रलाइजेशन कहलाया जाएगा। लेकिन डिसेंट्रलाइजेशन में क्या होगा, डिसेंट्रलाइजेशन में पावर्स को बांट दिया जाएगा, काम को सभी लोगों में बांट दिया जाएगा, इससे एफिशिएंसी काफ़ी इंक्रीज हो जाती है। तो अब डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब समझते हैं तो आपको ये देखने को मिलेगा कि जब हम लोग बात करते हैं गवर्नमेंट की, तो आपको गवर्नमेंट पर अलग अलग लेवल देखने को मिलेंगे। एक तो हमारी केंद्र सरकार हो गई, यूनियन गवर्नमेंट, then उसके बाद हमारी स्टेट गवर्नमेंट, राज्य सरकार हो गई, then local government हो गई। अब लोकल गवर्नमेंट को भी यहाँ पे अलग अलग जगह पर बांट दिया गया है, म्यूनिसिपैलिटी हो गया और साथ ही साथ में पंचायती राज हो गया, है ना। ये आप लोग को दिख रहा होगा। मतलब क्या है, ये पावर्स जो है ना अलग अलग लेवल पर बांट दी गई हैं और फिर उसके बाद में लोकल गवर्नमेंट पर कुछ पावर आई हैं और लोकल गवर्नमेंट के बाद में भी आप देख पाओगे म्यूनिसिपैलिटी और साथ ही साथ में पंचायत के पास में ये पावर्स आ जाती है। मतलब पावर्स को अलग अलग जगह पर बांट दिया गया है। तो ये क्या कहलाएगा, डिसेंट्रलाइजेशन कहलाएगा। सेंट्रलाइजेशन मतलब एक ही का पूरा का पूरा कंट्रोल होना। तो बेसिकली यहाँ पर बात यह की जा रही है कि सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ जो संशोधन किया गया था संविधान में, उसका पर्पस यही था कि हम लोग डिसेंट्रलाइज इंडिया के अंदर कर सकें, जो पावर्स हैं उसको यहाँ पे लोकल लेवल तक भी बड़े लेवल पर बांट सकें। लेकिन वो चीज़ें अभी भी यहाँ पर सक्सेसफुल तरीके से काम नहीं कर रही हैं, अभी तक बहुत कम ही ये सब हो पाया है। इस वजह से यहाँ पर इस आर्टिकल को लिखा गया। तो पहली चीज़ तो यही आती है कि डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन क्या है, ये मैंने आपको अभी पहले ही बता दिया। अब डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन देख सकते हो। डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन एक प्रोसेस है of devolving the function and resources of the state from the centre to the elected representative at the lower level. ये जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पर आपको देखो एक पूरा प्रोसेस देखने को मिलेगा जहाँ पर जो फंक्शंस है, जो पावर्स हैं, वो सेंटर फिर स्टेट और स्टेट से यहाँ पर लोकल लेवल तक पहुँचती हैं। लोकल लेवल का पार्टिसिपेशन यहाँ पर बढ़ता है, लोकल लेवल का रोल काफ़ी ज़्यादा बढ़ता है। जैसे पंचायत, अब आज के टाइम पर इनका रोल बढ़ता चले जा रहा है। बहुत सारे राज्यों ने अभी के टाइम पर अलग अलग प्रकार के काम करे हैं जहां पर अपने अपने राज्यों के अंदर पंचायत की पावर को बढ़ाया है, वो भी आगे मैं आप लोग को समझाऊंगा। समझ में आई बात, इतना तो आपको पहले क्लियर हुआ। आगे आते हैं। अब देखो लोकल लेवल पर पावर बढ़ाने का मतलब है उनको अलग से कुछ पावर देना, फाइनेंशियल ग्रांट देना, यानी कि फाइनेंशियली सपोर्ट करना, टैक्स का मामला थोड़ा संभालने के लिए देना। क्योंकि लोकल गवर्नमेंट जब से बनाई गई है सेवेंटी थर्ड और seventy fourth constitution amendment act के थ्रू, तब से उनको ज़्यादा पावर्स नहीं मिली हैं, ज़्यादा उनको रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं दी जा रही हैं, है ना। बस खाली ऐसे वो मामला चल ही रहा है। तो ज़्यादा पावर्स मिलेंगी नहीं तो वो लोग आगे यहाँ पर अपनी सोसाइटी में उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाएंगे, गांव के लेवल पर उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाएंगे, लोगों को उसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो उसी वजह से यहाँ पर ये कदम उठाया गया। यहाँ पर ये कदम उठाया गया कि हम लोग अपने लोकल लेवल्स को थोड़ी सी एक्स्ट्रा पावर्स प्रोवाइड करवाएंगे, उनके पास में पावर आएगी, वो आगे यहाँ पर उन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करेंगे। अब लोकल गवर्नमेंट से संबंधित पहले हम लोग डिस्कस करेंगे हमारे संविधान में क्या क्या प्रोविजंस हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस क्या क्या देखने को मिलते हैं। देखो लोकल गवर्नमेंट की जब बात आती है ना तो इसमें आपको पंचायत देखने को मिल जाएंगे। पंचायत क्या है, बेसिकली यहाँ पर एक स्टेट सब्जेक्ट है। आपको पता होगा संविधान में अलग अलग लिस्ट बनाई गई हैं, आपको पता है कौन कौन सी लिस्ट है। हमारी यूनियन लिस्ट है, सेंट्रल लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है। तो ये जो हमारी लोकल गवर्नमेंट है वो स्टेट लिस्ट के अंदर में आती है, ये आपको ध्यान में रखना है। बाकी मैंने आपको बता दिया जो पावर्स वगैरह है वो हमारा फोकस ये है कि हम लोग पंचायत तक पहुंचा सकें और ये पावर यहाँ तक पहुंचाई जाती है। और अब यहाँ पे जो हमारा संविधान है वो किस चीज़ के बारे में बात करता है, संविधान बात ये करता है कि देखो जो पंचायत और म्यूनिसिपैलिटीज़ आपको देखने को मिलती है ना, इनको इलेक्ट किया जाएगा हर पाँच साल के अंदर।
और इनको काफ़ी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी जाएंगी और स्टेट यानी जो राज्य सरकार है वो यहाँ पर इनको रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ देगा, इनको यहाँ पर कुछ और फंक्शंस देगा आगे काम करने के लिए। अब हमारे संविधान के अंदर इसके बारे में जो चर्चा है वो तिहत्तर और चौहत्तरवें अमेंडमेंट के अंदर बताई गई है। मतलब ये जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को बेसिकली लाया गया, इसको एस्टेब्लिश किया गया, ये हमारे ओरिजिनल संविधान में नहीं था। जब संविधान बनाया गया था ना तो ओरिजिनली इसके बारे में कोई चर्चा नहीं थी। सेवेंटी थर्ड सेवेंटी फोर्थ जो अमेंडमेंट हुआ था, संशोधन हुआ था, उसके बेसिस पर यहाँ पर पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को भारत के अंदर बनाया गया था, म्यूनिसिपैलिटीज़ को यहाँ पर बनाया गया था। उसके बाद हम लोग ये धीरे धीरे लेकर आए थे। अब जो ये अमेंडमेंट हुआ था ना, इस अमेंडमेंट से दो नए पार्ट जोड़ दिए गए थे हमारे संविधान में, क्योंकि मैंने आपको बताया संविधान में ओरिजिनली ये स्थित नहीं था, तो इसके बाद इसको हमने अलग से जोड़ा था संशोधन करने के बाद में। तो यहाँ पर जब संशोधन किया गया तो दो नए पार्ट्स इसके अंदर ऐड कर दिए गए। पार्ट नाइन जिसको टाइटल दिया गया द पंचायत, इसको ऐड किया गया था सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के थ्रू, और फिर पार्ट नाइन ए इसको टाइटल दिया गया द म्यूनिसिपैलिटीज़, इसको ऐड किया गया था सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के थ्रू। तो तिहत्तर के थ्रू आया पंचायत और चौहत्तर के थ्रू आया म्यूनिसिपैलिटी। दोनों बेसिकली लोकल गवर्नमेंट का काम करेंगे, गांव के लेवल पर सर्व करने का काम करेंगे। ठीक बात हो गई, क्लियर हो गया। अब जो हमारा शेड्यूल्स देखने को मिलते हैं ना, तो जो ग्यारहवां शेड्यूल है उसके अंदर जो हमारी पंचायत है ना, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, अथॉरिटी और पावर्स के बारे में चर्चा की गई है। और जो बारहवां शेड्यूल है इसके अंदर म्यूनिसिपैलिटी की पावर, अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में भी चर्चा की गई है। अगर मैं आपको बताऊं तो वैसे मैंने आपको बोला कि अगर हम लोग देखें तो पंचायत के बारे में एक जगह पर चर्चा थी, कहां पर? आर्टिकल 40 के अंदर। आर्टिकल 40 क्या है? आर्टिकल 40 आपको यहाँ पर डीपीएसपी देखने को मिलेगा। डीपीएसपी क्या है? Directive principles of state policy, आपको पता होगा। तो आर्टिकल 40 के अंदर बताया जा रहा था कि हाँ, हम लोग पंचायत एस्टेब्लिश कर सकते हैं, पंचायत को हम लोग लेकर आ सकते हैं, इसके बारे में थोड़ी बहुत चर्चा करता था। आपको पता होगा कि आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक, आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक ये सब आपको पार्ट थ्री के अंदर देखने को मिलेंगे हमारे संविधान के अंदर। पार्ट थ्री के अंदर ये सब क्या है? ये सब हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं, 12 से लेकर 35 तक। उसके बाद जब हम लोग पार्ट फोर की बात करते हैं तो पार्ट फोर के अंदर आपको डीपीएसपी देखने को मिलेगा। तो आगे आप कह सकते हो 36 से लेकर इक्यावन तक जितने भी आर्टिकल हैं वहाँ पे हमारी डीपीएसपी के बारे में चर्चा की गई है। फिर आर्टिकल इक्यावन ए के अंदर फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बारे में चर्चा की गई है। ये मैंने आपको संविधान से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें यहीं पर बता दी हैं। क्लियर हुआ? अब देखो लोकल बॉडीज़ जो यहाँ पर बनाई गई, लोकल बॉडीज़ को लेकर आया गया, गांव के लेवल पर यहाँ पर पंचायत वगैरह आए, इनका मेजर अचीवमेंट क्या है, इन्होंने आखिरकार क्या क्या अचीव किया? तो सबसे पहली बात देखो, वेमेन का जो रिप्रेजेंटेशन है वो यहाँ पर इंक्रीज हो जाता है। अब वेमेन का रिप्रेजेंटेशन इंक्रीज हो जाता है, इसका मतलब क्या है मैं आपको बताता हूँ। देखो आज के टाइम पर जो पंचायत के लेवल आपको देखने को मिलेंगे ना, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू हम लोग पंचायत को लेकर आए, तो यहाँ पर वेमेन का रिप्रेजेंटेशन बहुत ज़्यादा है।
करंट टाइम पर देखोगे तो भारत के अंदर आ, आप लोग देख पाओगे two lakh sixty thousand five hundred and twelve panchayat देखने को मिलती हैं, जहां पर 3.1 मिलियन के आसपास इलेक्टेड जो रिप्रेजेंटेटिव है ना वो आपको विमेन देखने को मिलती हैं। और उसके बाद यहाँ पर मेंशन किया जाता है जिसमें से 1.3 मिलियन विमेन है। सॉरी मैंने आपको क्या बता दिया, इसमें आपको भारत के अंदर जितने भी पंचायत हैं, कितने पंचायत हैं, 2,60,512, ठीक होगी बात। इतने पंचायत में 3.1 मिलियन के आसपास आपको इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव देखने को मिलेंगे। और इन 3.1 मिलियन इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव में से वेमेन का कितना रिप्रेजेंटेशन है, तो वेमेन का रिप्रेजेंटेशन है 1.3 मिलियन का। तो ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट फैक्ट तैयार हो जाता है, तो यहाँ पर इसको ध्यान में रख सकते हो। साथ ही साथ में जब हम लोग पार्लियामेंट की बात करते हैं, स्टेट असेंबलीज की बात करते हैं, तो यहाँ पे वेमेन का रिप्रेजेंटेशन बहुत कम है, 7 से 8% का है। लेकिन लोकल लेवल पर बात करोगे तो ये जो हमारी लोकल गवर्नमेंट है, यहाँ पर वेमेन का रिप्रेजेंटेशन आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है इन पार्लियामेंट और स्टेट असेंबली से। तो आप कह सकते हो ये जो लोकल गवर्नमेंट है ना, इनका एक मेजर अचीवमेंट यही है कि वेमेन का रिप्रेजेंटेशन यहाँ पर इन लोकल गवर्नमेंट में बढ़ता हुआ नजर आया है। ये इसका सबसे पहला अचीवमेंट देखने को मिलेगा। दूसरा आपको देखने को मिलेगा, इन्होंने एक हेल्दी कंपटीशन क्रिएट कर दिया है अलग अलग राज्यों में। अलग अलग राज्यों के बीच में एक कंपटीशन सा बना बनकर आ चुका है। आप देखोगे सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ जो अमेंडमेंट लेकर आया गया, इसके थ्रू एक हेल्दी कंपटीशन क्रिएट हुआ अलग अलग राज्यों के पास में। इन्होंने यहाँ पर अपने यहाँ पर गांव के लेवल पर जो पंचायत है ना, उनको अलग अलग पावर्स देनी स्टार्ट करी। जैसे पावर्स की बात करें तो फंड, फंक्शंस और फंक्शनरीज, ये चीज़ें यहाँ पर देनी चालू करी। और आप देखोगे कैसा कंपटीशन स्टार्ट हुआ, मैं आपको कंपटीशन एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूँ। जैसे अलग अलग राज्यों में जब कंपटीशन स्टार्ट हुआ तो इसमें आ गया केरला टॉप पर। केरला ने क्या किया, लगभग आप कह सकते हो कि अलग अलग फंक्शंस जो हैं अपने अलग अलग पंचायत को दे दिया, मतलब अलग अलग पंचायत को यहाँ पर पावर्स इन्होंने यहाँ पर प्रोवाइड करवाई। केरला के बाद यहाँ पर राजस्थान ने भी केरला से ही इंस्पिरेशन लिया और इन्होंने भी बहुत सारे जो अलग अलग डिपार्टमेंट है, जैसे हेल्थ का डिपार्टमेंट हो गया, एजुकेशन का, वेमेन का और एग्रीकल्चर हो गया, ये सारे डिपार्टमेंट पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को दे दिए। ठीक है, तो आप जो मतलब कहने का मतलब है लोकल गवर्नमेंट को दे दिया गया कि लोकल गवर्नमेंट यहाँ पर ये सारे डिपार्टमेंट्स को संभालेगी। तो आप देख पा रहे होंगे कि किस प्रकार से पहले केरला ने कदम उठाया, इन्होंने यहाँ पर कुछ इस प्रकार से काम किया था, फिर राजस्थान ने केरला से इंस्पिरेशन लिया, फिर उसी प्रकार से बिहार ने भी, बिहार भी एक आइडिया के साथ में आया जहाँ पे इन्होंने पंचायत सरकार को बनाया। फिर उसके बाद में उड़ीसा आप देखोगे तो उड़ीसा ने भी यहाँ पर क्या किया, अपने यहाँ पर वेमेन के लिए जो सीट्स हैं ना उसको बढ़ा दिया। लोकल गवर्नमेंट पर आप देखोगे 50% जो जो सीट्स हैं वो यहाँ पर ओडिशा ने इंक्रीज कर दिया। तो मतलब आप देख पा रहे होंगे राज्य में अपने आप में कंपटीशन स्टार्ट हो गया है इस लोकल गवर्नमेंट को लेकर। क्लियर हुआ? तो एक अचीवमेंट आपको ये देखने को मिलेगा। अब दूसरी बात आती है, अब इसमें लोकल गवर्नमेंट जो इंडिया के अंदर है इससे संबंधित आपको क्या क्या इश्यूज देखने को मिलते हैं, क्या क्या प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। सबसे पहली बात इनसफिशिएंट फंडिंग।
आज के टाइम पर जो हमारी लोकल गवर्नमेंट सही से वर्क नहीं कर पा रही है उसके पीछे का रीज़न है कि इनसफिशिएंट फंडिंग आपको नज़र आती है। क्योंकि अब इस लोकल सरकार को चलाने के लिए ऑब्वियस सी बात है कुछ पैसा चाहिए, फंडिंग चाहिए। बिना फंडिंग के सरकार चल जाएगी? नहीं चलेगी। सरकार को भी काफ़ी सारी जगह पर पैसा खर्चना है। तो ये जो लोकल गवर्नमेंट है इनके पास में प्रॉपर फंडिंग आती नहीं है, प्रॉपर पैसा आता नहीं है, इसकी वजह से ये अपनी बेसिक रिक्वायरमेंट्स को पूरा नहीं कर पाते। तो पहला तो आपको दिक्कत या इशू कह सकते हो ये देखने को मिलती है, इनके पास में प्रॉपर पैसा नहीं आ पाता। क्लियर हुई बात। उसके बाद में आप देखोगे दूसरा चैलेंज आता है, वो है इंफ्रास्ट्रक्चर चैलेंज। बहुत सारे जो ग्राम पंचायत है ना, इनकी अपनी खुद की बिल्डिंग नहीं है। आप इमेजिन करो गांव के अंदर बहुत सारे पंचायत की अपनी खुद की बिल्डिंग नहीं है, तो ये जो पंचायत बैठाते हैं वो कहाँ कहाँ पर, स्कूल, आंगनवाड़ी सेंटर्स और दूसरी दूसरी जगह पर। ये हालात आपको देखने को मिलेंगे। और कुछ पंचायत के पास में अगर बिल्डिंग है भी तो उनके पास में बेसिक फैसिलिटीज़ नहीं है, जैसे टॉयलेट की, ड्रिंकिंग वाटर की, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन की फैसिलिटीज़ उनके पास में नहीं देखने को मिलेगी। बहुत सारे पंचायत के पास में इंटरनेट कनेक्शंस आपको नहीं देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। तो ये प्रॉब्लम्स आज के टाइम पर ये लोकल गवर्नमेंट फेस कर रही है। और उससे भी एक बढ़कर प्रॉब्लम है, वो है lack of staff. Local government पर प्रॉपर स्टाफ नहीं देखने को मिलेगा, और प्रॉपर स्टाफ नहीं होगा तो ऑब्वियसली बात है जो बेसिक टास्क हैं उसको सही से पूरा नहीं किया जा सकता, बेसिक चीज़ें हैं उसको सही से पूरा नहीं किया जा सकता। स्टाफ का बहुत ज़्यादा ज़रूरत आपको देखने को मिलता है सरकार के अंदर में, लेकिन इसी की कमी होगी तो कैसे आगे चीज़ें इंप्लीमेंट होंगी। हमारे हमने क्या किया, लोकल गवर्नमेंट को अलग अलग डिपार्टमेंट्स दे दिए, अलग अलग काम दे दिए, अलग अलग रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी। अब उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को, उस जिम्मेदारी को, उस डिपार्टमेंट को चलाने के लिए लोग ही नहीं होंगे, आप स्टाफ को हायर ही नहीं करोगे, तो इससे कहीं ना कहीं आप कह सकते हो बहुत सारी प्रॉब्लम्स, बहुत सारे चैलेंजेस यहाँ पर क्रिएट होते हुए नज़र आते हैं। फिर उसके बाद में एक और बहुत बड़ा चैलेंज है कि आप देखोगे लोकल गवर्नमेंट पर, इन पंचायत पर अगर हम लोग बात करें, जो इलेक्शंस हैं वो अनटाइमली होते हैं, कोई समय नहीं है, कभी भी इलेक्शंस हो रहे हैं, प्लस यहाँ पे बहुत देरी से आपको देखने को मिलेंगे। ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। साथ ही साथ यहाँ पर क्या क्या कर रहा है, इन सब चीज़ों से जो लोकल गवर्नमेंट का रोल है ना वो काफ़ी हद तक डाउनग्रेड हो रहा है, काफ़ी हद तक नीचा होता हुआ नज़र आ रहा है। क्योंकि दिक्कत यहाँ पर यह है कि जो लोकल गवर्नमेंट है ये केवल आज के टाइम पर काम कर रही है इम्प्लीमेंटेशन मशीनरी की तरह। मतलब इनको काम बता दिया गया कि भाई आप इन इन चीज़ों को लागू करो, तो ये क्या कर रहे हैं, बस खाली उन उन चीज़ों को लागू करने का काम कर रहे हैं, जबकि इनको काम करना चाहिए था पॉलिसी मेकिंग बॉडी का। इनको यहाँ पर पावर देनी चाहिए थी कि अलग अलग पॉलिसीज़ को बना सकें, लेकिन ऐसा ना होकर बस खाली ये अलग अलग कानून को लागू करने में ही मदद कर रहे हैं। तो आप कह सकते हो ये कहीं ना कहीं इससे लोकल गवर्नमेंट का जो इमेज है वो काफ़ी हद तक डाउनग्रेड हो रहा है, इनका जो रोल है वो काफ़ी कम होता हुआ नज़र आ रहा है। तीसरा आपको करप्शन देखने को मिलेगा। करप्शन अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे सरकार के अंदर, वो आपने पता ही है। तो ये बात हो गई लोकल गवर्नमेंट की, ठीक है ना। तो लोकल गवर्नमेंट सही से नहीं परफॉर्म कर रही है, क्या है रीज़न वो आपको समझाया। हमारे संविधान में कहाँ कहाँ पर चर्चा की गई है, पंचायती राज और म्यूनिसिपैलिटी के बारे में मैंने आपको डिटेल से समझाया, कौन कौन से एक्ट के, कौन कौन से अमेंडमेंट के थ्रू आए हैं वो आप लोग को पता चला। नाउ जब हम लोग पंचायती राज की बात करते हैं ना, तो एक अलग से फैक्ट और ध्यान रखना कि हम लोग नेशनल पंचायती राज डे भी मनाते हैं। तो सबसे पहला जो नेशनल पंचायती राज डे है ना, ये ऑब्जर्व किया गया था साल 2010 में। तब से नेशनल पंचायती राज डे हर साल सेलिब्रेट होता है 24 अप्रैल को। तो अब की बारी 24 अप्रैल को ये सेलिब्रेट हुआ था, ठीक है ना। ये बात यहाँ पर आपने ध्यान में रखनी है। पंचायती राज को लेकर महात्मा गांधी जी का एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट देखने को मिलेगा। इन्होंने बोला है when the Panchayat Raj is established public opinion will do what violence can never do. क्योंकि महात्मा गांधी जी नॉन वायलेंस का रास्ता अपनाते थे, आपको पता है, अहिंसा के रास्ते पर चलते थे। तो इनका कहना यह है कि पंचायत राज जो ये लोकल गवर्नमेंट है ना, अगर हम इसको बना देते हैं, जब ये बन जाएगी तो समझना जो पब्लिक का ओपिनियन है ना, लोग अपने ओपिनियंस रखेंगे, लोग अपनी प्रॉब्लम्स रखेंगे उस पंचायत में बैठकर, तो जो उनका समस्या है उसका समाधान बहुत आराम से निकलेगा, उनको कोई वायलेंस वगैरह करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। वो चीज़ें भी आप लोग को यहाँ पर नज़र आती हैं। तो बेसिकली यहाँ पर इनका लोकल गवर्नमेंट को लेकर एक बहुत बड़ा सपोर्ट था। I hope आपको यहाँ पर यह बात भी बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी है। क्लियर हो गया ये सब कुछ, डिटेल्स आपको समझ में आया। अब आप लोगों से एक क्वेश्चन है, पंचायती राज को लेकर जो ये पूरा आइडिया है, इसको स्टार्टिंग में जब इंप्लीमेंट किया गया था तो उसके लिए एक कमेटी बनी थी, उस कमेटी का आप नाम बता सकते हो? नहीं पता है तो मैं आपको कल बता दूंगा, बट कोशिश करना कि आप सर्च करो, सर्च करने के बाद में आप उसका नाम नीचे कमेंट सेक्शन में लिखो। अब ये आर्टिकल इतना इंपॉर्टेंट था कि इसको लेकर यूपीएससी ने पहले कई सारे सवाल पूछे हैं। देखो साल 2017 में प्रीलिम्स में ये सवाल पूछा गया था, local self government can be explained as an exercise in. Local self government को हम कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं? A federalism, B democratic decentralisation, C administrative delegation या फिर डी डायरेक्ट डेमोक्रेसी। तो आप क्या कह सकते हो? इसका करेक्ट आंसर अभी मैंने आपको पढ़ाया ही है, B democratic decentralisation. Local self government को हम लोग एक्सप्लेन कर सकते हैं डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन की तरह, मतलब जो पावर्स है ना वो बड़ी लेवल से आ रही हैं छोटे लेवल तक, सभी के हाथ में यहाँ पर पावर्स को बढ़ाकर दिया जा रहा है। तो एक क्वेश्चन ये पूछा गया था साल 2017 में। उसके बाद अगला क्वेश्चन आप देखोगे एक और पूछा गया पंचायती राज से लेकर, ये 2015 में पूछा गया था। The fundamental object of Panchayati Raj system is to ensure which among the following. यानी कि जो फंडामेंटल ऑब्जेक्ट है पंचायती राज सिस्टम का वो आखिरकार आपको क्या देखने को मिलेगा, ये यहाँ पर क्वेश्चन पूछता है आपसे। पहला पीपल का पार्टिसिपेशन इन डेवलपमेंट, दूसरा पॉलिटिकल अकाउंटेबिलिटी, तीसरा डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन या चौथा यहाँ पर फाइनेंशियल मोबिलाइजेशन। यहाँ पर नीचे आपको इसके ऑप्शन दिए गए one and two three only, two and four only, one and three only, या फिर चौथा चारों के चारों आपको देखने को मिलेंगे ये ऑब्जेक्ट पंचायती राज सिस्टम के। तो इसका करेक्ट आंसर आपको सी देखने को मिलेगा, वन एंड थ्री ओनली, क्योंकि पंचायती राज सिस्टम क्या है, यहाँ पर पीपल का पार्टिसिपेशन होता है डेवलपमेंट में और उसके साथ में आपको डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन देखने को मिलेगा। बाकी ना ही हमने पॉलिटिकल अकाउंटेबिलिटी के बारे में चर्चा करी है, ना ही हम लोगों ने फाइनेंशियल मोबिलाइजेशन के बारे में चर्चा करी है, ठीक है ना। इसका एक्सप्लेनेशन यहाँ पे आप रीड कर सकते हो। मतलब मैंने आपको दिखाया, एक आइडिया दिया है कि आखिरकार ये टॉपिक बहुत ज़्यादा रेलिवेंट था। क्लियर हो गई बात। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है।
यहाँ पे हम बात करने वाले इंडिया का पहला 24 into seven solar powered village के बारे में। तो रिसेंटली यहाँ पर ये ऐसा गांव बनकर आया है जहाँ पर चौबीसों घंटे सोलर पावर एनर्जी का यूज़ किया जाएगा, तो इस वजह से ये रेलिवेंट है। इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर टू और थ्री से लिंक कर पाओगे। सिलेबस में आपको ये सारे टॉपिक देखने को मिलेंगे, solar energy, renewable energy, infrastructure, government policies and intervention का टॉपिक नजर आएगा। तो इंडिया का पहला सोलर पावर विलेज जो है वो कौन सा है, वो आपको मोधेरा गांव देखने को मिलेगा। नाम देखो, वनडे एग्जामिनेशन के लिए तो डायरेक्टली इंपॉर्टेंट है, अभी प्रीलिम्स के लिए और मेंस के लिए क्या क्या पढ़ना है वो भी आपको मैं बताऊंगा। तो पहला गांव, पहला सोलर पावर्ड विलेज कौन सा है, वो आपको मोधेरा देखने को मिलता है। अब न्यूज़ में क्यों है इसको समझते हैं। हाल ही में हमारे प्राइम मिनिस्टर ने मोधेरा जो गाँव है ना, इसको डिक्लेयर कर दिया। मोधेरा गांव कहाँ पर है? बेसिकली ये आपको गुजरात के मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगा। तो इसको डिक्लेयर कर दिया गया है ये कि ये भारत का पहला सोलर पावर्ड विलेज है। यहाँ पर जो भी एनर्जी का इस्तेमाल करा जा रहा है वो बेसिकली सोलर एनर्जी है। लोगों ने अपनी छतों के ऊपर, या जो सरकारी बिल्डिंग्स हैं वहाँ पर उनकी छतों के ऊपर सोलर पैनल्स वहाँ पर लगाए गए हैं, तो सोलर एनर्जी का वो इस्तेमाल कर रहे हैं। वो बेसिकली भारत का पहला सोलर पावर्ड विलेज बन चुका है। मोधेरा गाँव के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग बातें भी आपको मैं बताऊँगा, वो भी आपको ध्यान में रखना है। दूसरा यहाँ पर पॉइंट आता है कि इंपॉर्टेंट की हाईलाइट्स क्या है। इंडिया का जो ये पहला सोलर पावर्ड विलेज है ना, इसको लेकर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम लोग डायरेक्टली लिख कर लाए हैं, उसको मैं आपको समझाता हूँ। पहला चीज़ यहाँ पर आपको मोधेरा गांव के बारे में पता होना चाहिए। मोधेरा जो है ना, ये फेमस है सन टेम्पल के लिए। और आपको मैं बता दूँ, यूपीएससी ने प्रीलिम्स के अंदर डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा था, सन टेम्पल कहाँ पर स्थित है? मोधेरा में स्थित है। मोधेरा फेमस है सन टेम्पल के लिए। सन टेम्पल एक प्रोटेक्टेड एंशिएंट साइट आपको देखने को मिलेगी, जो कि जो पुष्पवती रिवर है ना, वहीं पर आपको ये सिचुएटेड देखने को मिलेगा। इस सन टेम्पल को बनाया गया था king Bhim one of the Chalukya dynasty के थ्रू। चालुक्य डायनेस्टी के जो किंग थे, किंग भीम वन, इनके थ्रू यहाँ पर बनवाया गया था। ये समय था लगभग 126 से लेकर 127 के आसपास का, ठीक है ना। ये बात यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। मोधेरा के बारे में मैंने आपको बता दिया है। यहाँ पे काफ़ी सारा टूरिज्म देखने को मिलता है, लोग जाते हैं, ट्रैवल करते हैं, घूमने जाते हैं सन टेम्पल पर। तो ये बात आपको यहाँ पर समझ में आ गई। दूसरा हम लोग अब डिस्कस करते हैं सोलर पावर जनरेशन के बारे में। देखो ये जो सोलर पावर विलेज है ना, क्योंकि मोधेरा एक सोलर पावर विलेज बन चुका है, अब यहाँ पर एक इनफ सोलर एनर्जी जनरेशन हो रहा है, मतलब कि आराम से लोग सोलर एनर्जी को जनरेट कर रहे हैं और उसी सोलर एनर्जी का इस्तेमाल कर रहे हैं। लगभग थाउजेंड सोलर पैनल्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे जो कि इस गांव में इंस्टॉल कर दिए गए हैं। वन थाउजेंड सोलर पैनल्स यहाँ पर पूरे गांव में लग चुके हैं और इसको डेवलप किया गया है ground mounted solar power plant के थ्रू। और यहाँ पे बोला जा रहा है कि लगभग तेरह सौ रूफटॉप सोलर सिस्टम को लगा दिया गया है। मतलब आप कह सकते हो कि यहाँ पर जो आपको छतें देखने को मिल रही हैं ना, छतों पर ये सोलर सिस्टम लगा दिया गया। जो लोगों की बिल्डिंग्स हैं या फिर लोगों के घर हैं या गवर्नमेंट बिल्डिंग्स हैं, वहाँ सभी जगह पर इन सोलर सिस्टम्स को लगाया गया है। वैसे बेसिकली यहाँ पर एक हज़ार सोलर पैनल्स को लगाया गया, अलग अलग छतों पर आप लोग देख पाओगे इस प्रकार से ये सोलर पैनल्स लगाए गए हैं, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है, ठीक है ना। तो I hope आपको यहाँ पर यह बात अच्छे से समझ में आई है। अब उसके बाद आप देखोगे तो ये जो सोलर पावर्स हैं, जितना भी यहाँ पर ये सोलर पैनल कनेक्ट किया गया, पूरा सोलर सिस्टम ये बनाया गया है, इन सबको इन सबको यहाँ पे कनेक्ट किया गया बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम से, यानी जिसको हम लोग बीस के नाम से जानते हैं। तो ये बीस है क्या, इसको समझो। Battery energy storage system basically एक प्रकार का एनर्जी स्टोरेज सिस्टम है। यहाँ पर एनर्जी को स्टोर किया जाता है, बैटरीज का इस्तेमाल किया जाता है ताकि एनर्जी को स्टोर कर सकें, और फिर उस एनर्जी को स्टोर करके ये डिस्ट्रीब्यूट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी के फॉर्म में, बिजली की फॉर्म में यहाँ पर इसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। तो ये सिस्टम भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। क्लियर हो गया? I hope आपको यहाँ पर ये बातें अच्छे से समझ में आई हैं। अब बेनिफिट की बात करें, इसका फ़ायदा क्या होगा। देखो ये जो प्रोजेक्ट है ना, ये हम लोग को बताएगा कि कैसे इंडिया एक रिन्यूएबल एनर्जी के मामले में काम कर सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसका एक पहला बेनिफिट ये है कि इससे लोगों को फ़ायदा मिलेगा, लोग पैसा कमा सकेंगे। तो आप कहोगे ये क्या मतलब है, अपने घरों में सोलर पैनल लगाने के बाद में लोग पैसा कमा सकेंगे, ये बात समझ में नहीं आई। देखो अब इस बात को मैं आपको समझाता हूँ। जो आपको इस गाँव के अंदर लोग देखने को मिलेंगे ना, उन्होंने अपने घर पर ये सोलर पैनल लगवाया। अब वो क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहे हैं, बहुत सारी बिजली यहाँ पर उनके घर पर बन रही है, जो बन रही है उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। अब सपोज बहुत ज़्यादा बन रही है, सरप्लस में बन रही है, तो जब ज़्यादा बन रही है ना, तो उस बिजली को वो सेल करना स्टार्ट करते हैं, यानी कि उस बिजली को वो बेचना स्टार्ट करेंगे, सरकार को बेचेंगे, तो बेसिकली सरकारी जो ग्रिड है उसको बेचेंगे। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर नज़र आती है। तो जो लोग आपको गांव में देखने को मिल रहे हैं, इन्होंने क्या करा है, ये बेसिकली स्टार्ट कर सकते हैं, इस बिजली को बेचना स्टार्ट कर सकते हैं। अपने घर में जितनी ज़रूरत थी उतनी यूज़ करी, सरप्लस एनर्जी को बेच दिया, इससे ये अर्न भी कर सकते हैं, पैसा कमा सकते हैं सरकारी ग्रिड को ये बिजली बेचकर। इससे क्या होगा, जो एम्प्लॉयमेंट है यानी रोज़गार है वो जनरेट होता हुआ नजर आएगा विलेज के लेवल पर। लोगों का जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, ऑब्वियस सी बात है, रोज़गार बढ़ेगा, लोगों के पास में पैसा आएगा, तो लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी यहाँ पर इंप्रूव होगा। दूसरी बात यहाँ पर क्या होगा कि जो सस्टेनेबल इंप्लीमेंटेशन है वो हम लोग देख पाएंगे, यानी कि ये जो प्रोजेक्ट है सोलर पावर वाला, ये आराम से इंप्लीमेंट होगा, इसको हम लोग लागू करेंगे और इसी के बेसिस पर हम आगे बड़े-बड़े एरियाज़ में भी लागू कर सकते हैं। और इससे ही बड़ा फ़ायदा, क्योंकि यहाँ पर बिजली को बेचा जाएगा, उससे पैसा कमाया जाएगा, तो वो जो लोग हैं ना, उनका जो इलेक्ट्रिसिटी का बिल है वो कम हो जाएगा। तो उस एरिया में माना यह जा रहा है कि 60 से 100% तक इलेक्ट्रिसिटी बिल जो है ना, ये बेसिकली लोग बचा सकते हैं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है अब वो सोलर एनर्जी का इस्तेमाल कर रहे हैं, अब इलेक्ट्रिसिटी बिल भरने की बजाय वो उल्टा पैसा यहाँ पर अर्न कर सकते हैं। इससे यहाँ पर और भी बहुत सारा इंपैक्ट पड़ेगा, जैसे हम लोग इस एनर्जी का इस्तेमाल करके कुछ और नई नई टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो महिलाएं हैं उनको लकड़ी वगैरह बना जलाने की यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी नहीं, है ना।
किचन्स के अंदर इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी नहीं। तो इससे यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है, जब लकड़ी घर में जलाई जाती है तो उससे धुआं काफ़ी ज़्यादा होता है, लोगों के अंदर बीमारियाँ फैलती हैं, लंग डैमेज होता है और भी बहुत सारे ऑर्गन्स डैमेज होते हैं, तो वो चीज़ें भी यहाँ पर कम होंगी। तो छोटे छोटे लेवल और बड़े बड़े लेवल पर सभी पर एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा, कहने का पर्पज़ ये है। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है, ये तो मैंने आपको करंट इशू पढ़ा दिया, थोड़ा सा बैकग्राउंड पढ़ते हैं कि सोलर एनर्जी का जो स्टेटस है भारत में आखिरकार वो कहाँ पर स्टैंड करता है, हम लोग कहाँ पर आज के टाइम पर पोजी किस पोजीशन पर है सोलर एनर्जी के मामले में। तो करंट टाइम पर देखोगे जो इंस्टॉल्ड सोलर एनर्जी की कैपेसिटी है ना, वो हमारी बढ़ चुकी है। पिछले आठ सालों में हमारी कैपेसिटी 19.3 टाइम्स बढ़ी है, 19.3 गुना ज़्यादा हम लोगों ने अपनी सोलर कैपेसिटी को बढ़ा दिया है। इंडिया ने अपना एक टारगेट सेट किया, एक एम्बिशियस टारगेट है हमारा, वो ये है कि हम लोग साल 2022 तक 175 गीगावाट तक का रिन्यूएबल एनर्जी का कैपेसिटी जनरेट करने का फोकस कर रहे हैं। यानी 175 गीगावाट तक की जो एनर्जी, जो बिजली का उत्पादन हम लोग करेंगे ना, वो सोलर एनर्जी से करेंगे। सोलर एनर्जी या फिर विंड एनर्जी, जो भी हमारी रिन्यूएबल एनर्जी है उससे करेंगे। और इस टारगेट को अभी एक्सपेंड कर दिया गया है। 2022 तक 175 गीगावाट तक की एनर्जी को जनरेट करने का था, इसको हम लोगों ने 2030 तक 500 गीगावाट तक का टारगेट सेट कर दिया है कि पाँच पाँच सौ गीगावाट तक की एनर्जी हम लोग जनरेट करेंगे 2030 तक। वो एनर्जी होगी रिन्यूएबल एनर्जी, ठीक है ना, सोलर एनर्जी या विंड एनर्जी से निकल कर आई होगी। नहीं तो फिर जो नॉर्मल इलेक्ट्रिसिटी होती है वो आपको पता है, जब हम लोग उसको बनाते हैं ना, उसका प्रोडक्शन जब होता है तो वो बेसिकली कोयले को जलाकर होता है। तो कोयले को जलाने के बाद में बिजली का उत्पादन होता है, तो वो चीज़ यहाँ पर रोक कर हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी को बढ़ावा दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर कोयले को जल रहा है तो उससे पोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा होगा, यहाँ पर कोई पोल्यूशन आपको देखने को मिलेगा नहीं। क्लियर हो गया। इंडिया यहाँ पर दूसरा लार्जेस्ट मार्केट देखने को मिल जाएगा एशिया के अंदर इस सोलर फोटोवोल्टिक कैपेसिटी का। हम लोग लगातार इंस्टॉलेशन जो कर रहे हैं ना, इस इंस्टॉलेशन में हमने काफ़ी बार काफ़ी सारी कंट्रीज़ को पछाड़ा है, जर्मनी को पछाड़ा है। और जून 2022 तक अगर हम देखें तो राजस्थान और जो गुजरात हैं, ये दोनों टॉप राज्य बन चुके हैं जहां पर सबसे ज़्यादा सोलर एनर्जी को लेकर इंस्टॉलेशन हुआ है। राजस्थान के अंदर 53% हो चुका है, गुजरात के अंदर 14% का इंस्टॉलेशन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद महाराष्ट्र है 9% इंस्टॉलेशन के साथ में। तो यहाँ पर भी सोलर एनर्जी काफ़ी तेज़ी से इंप्लीमेंट हो रही है। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव बता रहा हूँ, क्योंकि मेंस के अंदर आपको पता होगा इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव पूछ लिए जाते हैं सोलर एनर्जी से संबंधित क्या क्या इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव हैं। तो पहला है सोलर पार्क स्कीम। जो सोलर पार्क स्कीम है ना, इसकी प्लानिंग ये है, ये बेसिकली बात करता है नंबर ऑफ सोलर पार्क्स को बनाने की। बहुत सारे सोलर पार्क बनाए जाएंगे और 500 मेगावाट तक की जो एनर्जी है वो यहाँ पर जनरेट की जाएंगी अलग अलग राज्यों के अंदर। उसी प्रकार से दूसरी स्कीम है रूफ टॉप सोलर स्कीम, यानी कि जो छतें हैं उनके ऊपर सोलर पैनल्स को लगाने के बारे में चर्चा की जाती है। फिर अटल ज्योति योजना है। मैं आपको ये ऊपर ऊपर से बता रहा हूँ क्योंकि इनिशिएटिव में आपको यहाँ पर सिर्फ नाम नाम पता होना चाहिए, नाम थोड़ा सा आपको हेल्प करेगा। फिर ऐसे ही नेशनल सोलर मिशन देखने को मिलेगा। ये कुछ ऐसे इनिशिएटिव हैं जो कि बात करते हैं कि हम भारत के अंदर सोलर एनर्जी की कैपेसिटी को इंक्रीज करेंगे।
अब एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि जो भी हम लोग काम कर रहे हैं सोलर एनर्जी में काफ़ी अच्छे तरीके से आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन अब यहाँ पर मेंशन किया जाता है कि बहुत सारे चैलेंजेस हैं, बहुत सारी आपको परेशानियाँ देखने को मिलती हैं सोलर एनर्जी से संबंधित। और वो चैलेंजेस क्या क्या हैं? सबसे पहला चैलेंज है कि हम लोग इंपोर्ट के ऊपर डिपेंडेंट हैं। मतलब अब आप कहोगे सोलर एनर्जी में हम लोग बाहर से क्या मंगा रहे हैं? आपको पता होगा सोलर पैनल्स जो बनते हैं ना, उसके पीछे बहुत सारा रॉ मटेरियल लगता है, बहुत सारा रॉ मटेरियल लगता है और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर लगा लगती हैं। तो वो जो सोलर पैनल बन रहे हैं ना, उनकी मैन्युफैक्चरिंग ही आप कह सकते हो कि इंडिया जो कर रहा है उसमें सामान ही बाहर से यूज़ कर रहा है और मेजोरिटी ऑफ सामान बाहर से आ रहा है। रॉ मटेरियल हम लोग बाहर से परचेज कर रहे हैं और वो रॉ मटेरियल नहीं आएगा तो ऑब्वियस सी बात है हम इसमें सक्सेसफुल भी नहीं हो पाएंगे। आप ये टारगेट देखो, देखो यहाँ पे रॉ मटेरियल सप्लाई की बात होती है होती है ना, तो सिलिकॉन वेफर आता है न्यूज़ में। सिलिकॉन वेफर एक सबसे महंगा रॉ मटेरियल है जो कि भारत के अंदर बनाया नहीं जाता और पता है हम इसे आज के टाइम पर 100% इंपोर्ट करते हैं, बाहर से विदेशों से खरीदते हैं 100%। और अगर ये नहीं आएगा तो सोलर पैनल नहीं बन पाएंगे, सोलर पैनल नहीं बन पाएंगे तो सोलर एनर्जी का जनरेशन नहीं हो पाएगा। तो 100% इंपोर्ट सिलिकॉन वेफर का हो रहा है, 80% सेल्स का हो रहा है। तो जो रॉ मटेरियल है, कच्चा माल है, उसको हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं, यही अपने आप में बहुत बड़ी दिक्कत है। और इसके अलावा भी कुछ और इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल्स हैं, जैसे कि सिल्वर हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, मेटल पेस्ट हो गया, इन सब चीज़ों का इस्तेमाल हम लोग करते हैं इलेक्ट्रिकल कॉन्टैक्ट्स बनाने में। तो ये सब भी आप कह सकते हो 100% हम इंपोर्ट करते हैं। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। दूसरा चैलेंज आपको देखने को मिलेगा वो है सोलर फोटोवोल्टिक सेल्स के अंदर इनएफिशिएंसीज आना। पहली बात, हमें एक बहुत बड़ा एरिया चाहिए इसको लगाने के लिए, पार्क को लगाने के लिए, तो वो चैलेंजेस भी आपको देखने को मिलते रहते हैं। फिर यहाँ पे आप देखोगे ना, लोकल कम्युनिटीज़ के साथ में कॉन्फ्लिक्ट हो जाते हैं कि यहाँ पर सपोज एक जगह पर हम ये पार्क बना रहे हैं और फिर वहाँ पे कम्युनिटी रह रही है, उनको हटाना पड़ेगा, तो इस प्रकार से कॉन्फ्लिक्ट वगैरह नज़र आता है। एनवायरनमेंट का ध्यान भी रखना है अगर हमें सोलर पार्क लगाना है, तो ये कुछ इश्यूज़ हमारे रास्ते में आ रहे हैं सोलर एनर्जी से संबंधित। इतनी बात आपको समझ में आई। अब आप देखोगे जो भी बातें मैंने आपको बताई है ये सब काम की हैं। कितनी काम की हैं? बहुत काम की हैं। आप देखोगे यूपीएससी ने साल 2020 के मेंस में क्वेश्चन पूछा था। मेंस में क्वेश्चन क्या है? ये सोलर एनर्जी को लेकर है कि इंडिया के पास में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है सोलर एनर्जी का, है ना। यहाँ पर उसके बारे में ये पूछा गया है, though there are regional variations in its development. यहाँ पर भी फिर भी आप लोगों को देखने को मिलेगा बहुत सारे वेरिएशंस हैं इसके विकास के अंदर। तो इसके बेसिस पर आप बहुत आराम से ये जो डेटा आपको प्रोवाइड किया गया ना, इसके बेसिस पर आप यहाँ पे आंसर लिख सकते हो। तो एक क्वेश्चन यहाँ पर दिखाया दिखा रहा हूँ मैं आपको एज अ एग्जाम्पल कि हाँ इस क्वेश्चन से आप लोगों को काफ़ी कुछ जानने को मिल जाएगा, ठीक है ना। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल आपने थंबनेल भी देखा होगा, हम डिस्कस करने वाले हैं श्री महाकाल लोक कॉरिडोर के बारे में। तो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है क्योंकि यहाँ पर कॉरिडोर को लेकर क्वेश्चन बन जाते हैं। इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर वन से लिंक कर पाओगे। सिलेबस के अंदर टॉपिक है टेम्पल आर्किटेक्चर और एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री, यानी जीएस पेपर नंबर वन के अंदर ये टॉपिक आते हैं। Indian Express का ये आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। महाकाल जो टेम्पल है उज्जैन के अंदर में, ठीक है ना, इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है हिंदुइज्म में। क्या इंपॉर्टेंस है मैं आपको समझाता हूँ।
लेकिन न्यूज़ में क्यों है? रिसेंटली हमारे प्रधानमंत्री ने उद्घाटन कर दिया है श्री महाकाल लोक कॉरिडोर का। ये महाकाल लोक कॉरिडोर कहाँ पर है? उज्जैन मध्य प्रदेश के अंदर में इसका उद्घाटन यहाँ पर किया गया है। और आपको पता होगा इससे पहले विश्वनाथ टेम्पल के अंदर यहाँ पे कॉरिडोर का उद्घाटन किया गया था, उससे पहले केदारनाथ में उद्घाटन किया गया था। तो ये आप देखोगे जो ये बेसिकली ये महाकाल लोक कॉरिडोर है ना, ये बेसिकली आपको तीसरा इसी प्रकार का कॉरिडोर का उद्घाटन देखने को मिलेगा। अब उसके बाद बोला ये जा रहा है कि इस कॉरिडोर को हम लोग बनाएंगे उज्जैन के अंदर में, और इस कॉरिडोर को बनाने के लिए काफ़ी सारा पैसा खर्च जाएगा और लगभग यहाँ पर दो फेस में हम लोग बनाने वाले हैं, तो 800 करोड़ रुपए यहाँ पर खर्चने वाले हैं। तो ये जो कॉरिडोर यहाँ पे बनाया जा रहा है ना, इसका इंपॉर्टेंस क्या है मैं आपको ये समझाता हूँ। ये श्री महाकाल लोक कॉरिडोर है क्या? आपको ये कुछ इस प्रकार से बड़ा सा कॉरिडोर देखने को मिलेगा, टेम्पल के आसपास बड़ा सा कॉरिडोर बना दिया जाएगा, बहुत बड़ी जगह होगी, लोगों को यहाँ पर घूमने के लिए यहाँ पर मिल जाएगा, बहुत आराम से यहाँ पर दर्शन कर पाएंगे लोग, जो भीड़ है वो पूरी तरह से कंट्रोल हो पाएगी। ये सब कुछ हो रहा है महाकालेश्वर टेम्पल पर। महाकालेश्वर टेम्पल वो एक ऐसा मंदिर है जहाँ पर एक ज्योतिर्लिंग आपको देखने को मिलता है। वैसे आपको पता होगा ज्योतिर्लिंग आपको बहुत सारे टेम्पल्स में देखने को मिलते हैं, उसमें से एक ज्योतिर्लिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। अगर हम लोग बात करें तो हमारा पर्पज़ ये है कि हम लोग क्या कर सकें, जो महाकालेश्वर टेम्पल है ना उज्जैन डिस्ट्रिक्ट के अंदर में, इसको मतलब इसके कुछ और भी एरियाज ज्वाइनिंग है उज्जैन डिस्ट्रिक्ट में, वहीं पर हम लोग ये सारा का सारा डेवलपमेंट कर रहे हैं। इस प्लान में हमारा टारगेट ये है कि महाकालेश्वर मंदिर के अंदर जो ये प्रामाइसिस पूरा देखने को मिल रहा है वो आज के टाइम पर थोड़ा छोटा एरिया है, लगभग 2.82 हेक्टेयर्स का। इस प्रामाइसिस को बढ़ाया जाएगा, इंक्रीज करा जाएगा, 47 हेक्टेयर में इसको फैलाया जाएगा। ये बड़ा एरिया यहाँ पर आपको ये देखने को मिल जाएगा, ये यहाँ पर प्लानिंग है। Then उस मतलब इतना एरिया बढ़ा दिया गया आप कह सकते हो। और इसमें मतलब इसका इसको हम लोग करेंगे अलग अलग फेज़ के अंदर, दो फेज़ में हम लोग ये काम करने वाले हैं, दो फेज़ में ये पूरा डेवलपमेंट होगा। इसके अंदर आप कह सकते हो कि 17 हेक्टेयर की रुद्रसागर लेक भी देखने को मिलेगी इसी पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में। साथ ही साथ में जो प्रोजेक्ट है क्या करेगा, लोगों की संख्या यहाँ पे बढ़ जाएगी, एरिया बढ़ जाएगा, लोगों की संख्या यहाँ पर इंक्रीज हो जाएगी। और इसमें मैंने आपको बताया दो फेज़ में काम होगा। जो पहला फेज़ होगा ना, इस पहले फेज़ में आप देखोगे जो विजिटर प्लाजा है ना, इसके ऊपर काम किया जाएगा। विजिटर प्लाजा बेसिकली यहाँ पर दो एंट्रेंस होंगे, कहने का मतलब है दो द्वार होंगे, एक होगा नंदी द्वार और एक होगा पिनाकी द्वार। ये आपको दो प्रकार के द्वार देखने को मिलेंगे। तो ये जो विजिटर प्लाजा है, ये एरिया, ये जो द्वार आपको देखने को मिल रहा है, फ्रंट देखने को मिल रहा है, यहीं पर एक बार में बीस हज़ार जो आप पिलग्रिम्स हैं, बीस हज़ार जो आप कह सकते हो भक्त है, वो पहुँच सकते हैं। जो सर्कुलेशन प्लान आपको देखने को मिल रहा है, ये कहीं ना कहीं मतलब कि एक एरिया, इसको इतना बड़ा एरिया बना दिया गया है, थोड़ा सा और खोल दिया गया है कि जो भीड़ है ना वो बहुत कम लगेगी, भीड़ का कुछ मतलब नहीं उठेगा। 900 मीटर का पेडिस्ट्रियन कॉरिडोर बना दिया गया है, 900 मीटर यहाँ पर पैदल चलना पड़ेगा, ये पेडिस्ट्रियन पूरा का पूरा कॉरिडोर देखने को मिलेगा, इसको कंस्ट्रक्ट किया गया है। Then साथ ही साथ में यहाँ पर आप देखोगे ये जो प्लाजा है ना, इसको कनेक्ट किया गया है महाकाल टेम्पल से। उसके बाद यहाँ पर रास्ते भर में आपको 108 के आसपास म्यूरल्स देखने को मिलेंगे, पेंटिंग्स देखने को मिलेंगी, 93 स्टैचूज़ देखने को मिलेंगे। और जितने भी ये पेंटिंग स्टैचूज़ होंगे वो सब अलग अलग कहानियों को दर्शा रहे होंगे, लॉर्ड शिव जी के कहानियों को दर्शा रहे होंगे, शिव विवाह दिखा रहे होंगे, है ना। उसके बाद में आप कह सकते हो कि जो शिव पुराण है, शिव तांडव स्वरूप है, इन सब चीज़ों के बारे में आपको ये देखने को मिलेगा। ये बात यहाँ पे बोली गई। और बीच में इसी कॉरिडोर में बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे, खाने पीने की जगह बनाई जाएंगी, हैंडीक्राफ्ट स्टोर्स होंगे, शॉपिंग जॉइंट्स होगा, ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा इस पूरे के पूरे 900 मीटर के पेडिस्ट्रियन कॉरिडोर पर। तो पहले फेज़ में तो ये काम है। सेकेंड फेज़ में क्या होगा? सेकेंड फेज़ में हम लोग यहाँ पर जो खासकर ईस्टर्न और नदर्न फ्रंट है ना, टेम्पल का ईस्टर्न और नदर्न जो हिस्सा है वो बेसिकली यहाँ पर एक्सपेंड करने वाले हैं, उसको और ज़्यादा बढ़ाने वाले हैं। यहाँ पे हम लोग और भी जो बहुत सारे एरियाज़ है उज्जैन सिटी के अंदर उसको डेवलप करेंगे, जैसे कि महाराजवाड़ा, महाल गेट, उसके बाद में हरी फतह ब्रिज, इन सब एरियाज़ को भी यहाँ पर डेवलप किया जाएगा, इन सब एरियाज़ को भी यहाँ पर पूरी तरह से विकसित किया जाएगा। बेगम बाग रोड भी आपको देखने को मिलेगी। तो जो बिल्डिंग्स है महाराजवाड़ा पर, इनको वापस से रीडेवलप किया जाएगा, जो कि महाकाल टेम्पल कैंपस से ही लगी हुई हैं, महाकाल टेम्पल कैंपस से ही कनेक्टेड आपको देखने को मिलेंगी। तो इस टेम्पल से हटकर भी कुछ इसके आसपास का जो स्ट्रक्चर है उसको भी हम लोग यहाँ पर रीडेवलप करने वाले हैं, वहाँ पर भी नई नई चीज़ें बनने वाली हैं। साथ ही साथ में आप देख पाओगे यहाँ पर धर्मशाला, कुंभ म्यूजियम भी यहाँ पर बनाया जाएगा। तो सेकेंड फेज़ में ये काम होगा। अब जो सेकेंड फेज़ है ना, इसमें यहाँ पर जो फंडिंग आने वाली है वो आने वाली है AFD से, एजेंस फ्रेंचाइज डी डेवलपमेंट की साइड से, under the city investment to innovate, integrate and sustain programme. तो इस प्रकार से यहाँ पर ये काम करने वाले हैं। बाकी श्री महाकाल लोक कॉरिडोर का इंपॉर्टेंस क्या होगा, जब ये कॉरिडोर होगा तैयार तो इसका इंपॉर्टेंस क्या देखने को मिलेगा? इंपॉर्टेंस ये है कि एक बहुत बड़ा कल्चरल बिलीफ यहाँ पे क्रिएट होगा। ये जो टेम्पल है ये माना जाता है, ये गवर्न किया जाता है महाकालेश्वर के थ्रू, मतलब lord of time, that is lord Shiv ji के थ्रू यहाँ पर ये गवर्न किया जाता है। अगर हम लोग हिंदू स्क्रिप्चर्स के अकॉर्डिंग बात करें, हिंदू के अकॉर्डिंग बात करें, जो टेम्पल है ना, इसको कंस्ट्रक्ट किया गया था, इसको बनाया गया था लॉर्ड ब्रह्मा के थ्रू। और प्रेजेंटली आज के टाइम पर आप देखोगे तो एक पवित्र नदी है शिप्रा, उसके पास में आपको ये लोकेटेड देखने को मिलेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको पता होगा, हमारे पूरे देश भर में बारह ज्योतिर्लिंग नज़र आते हैं अलग अलग मंदिरों में। तो ये जो महाकालेश्वर टेम्पल है ना, महाकालेश्वर टेम्पल भी आप, महाकालेश्वर टेम्पल में भी आपको एक ज्योतिर्लिंग देखने को मिलेगा इन बारह में से। इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये जो महाकालेश्वर टेम्पल है, यहाँ पे जो ज्योतिर्लिंग है उसका जो फेस है वो साउथ साइड में है, उसका फेस साउथ साइड में है। बाकी सारे मंदिरों में जो ज्योतिर्लिंग है उसका फेस ईस्ट साइड में है। तो ये बेसिकली यहाँ पर महाकालेश्वर टेम्पल इस वजह से भी थोड़ा सा अलग हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है ना। ये बात आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। तो एकलौता ज्योतिर्लिंग है जो कि साउथ साइड में देखने को मिलेगा, वो महाकालेश्वर टेम्पल में है, ठीक है ना। यहाँ पे जो लोग हैं वो पूजा करने आते हैं। इनफैक्ट यहाँ पर लोग जो है ना, एक तरीके से जो मृत्यु हुआ है वो समय से पहले ना हो जाए, उस चीज़ को रोकने के लिए भी यहाँ पर वर्शिप की जाती है, पूजा की जाती है। क्योंकि बिलीव ये किया जाता है, क्योंकि ये जो ज्योतिर्लिंग है इनका फेस यहाँ पर आपको साउथ साइड में, सॉरी इनका जो फेस ज्योतिर्लिंग है वो आपको साउथ साइड में देखने को मिलेगा। और जो साउथ साइड है बेसिकली वो डायरेक्शन ऑफ डेथ कहलाती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर लोग वर्शिप करने आते हैं ताकि जो टाइम से पहले मृत्यु है उसको रोका जा सके, ठीक है ना। पुराण के अकॉर्डिंग अगर हम लोग बात करें तो लॉर्ड शिव जी के बारे में काफ़ी चर्चा की गई है, बहुत चर्चा आपको देखने को मिलेगी। ज्योतिर्लिंग के बारे में चर्चा देखने को मिलेगी, है ना। ज्योतिर्लिंग के बारे में मैंने आपको बता दिया है, ओमकारेश्वर, देन उसके बाद में अलग अलग टेम्पल्स में आपको ये ज्योतिर्लिंग देखने को मिलता है। बारह ज्योतिर्लिंग के बारे में मैंने आपको पहले भी पढ़ा रखा है। तो ये जो टेम्पल महाकाल टेम्पल की बात कर रहे हैं, जिस टेम्पल में कॉरिडोर अभी बन रहा है, ये महाकाल टेम्पल के बारे में जो चर्चा है वो एंशिएंट टेक्स्ट के अंदर भी है। पुराने ज़माने के जो हमारे टेक्स्ट है ना, उसके अंदर भी यहाँ पर चर्चा की गई है। जो बहुत सारे इंपॉर्टेंट पुराने इंडियन पोइटिक टेक्स्ट हैं उस टेक्स्ट हैं उसमें भी चर्चा की गई है। इनफैक्ट आप देख पाओगे जो ये मेघदूतम है या पूर्व मेघा आप कह सकते हो, ये कंपोज किया गया था, ये लिखा गया था चार सेंचुरी के अंदर में, फोर्थ सेंचुरी में। यहाँ पे आप देख पाओगे कालिदास जी ने भी एक डिस्क्रिप्शन दिया महाकाल टेम्पल के बारे में। तो महाकाल टेम्पल की चर्चा इतने पुराने समय में भी हुई भी है, इस टेम्पल की चर्चा बहुत पुराने समय में हुई भी है, ठीक है ना। यहाँ पे बोला जाता है कि इसका एक फाउंडेशन स्टोन, ये आप देख पाओगे जो उसका स्टोन फाउंडेशन है आ, बहुत पहले यहाँ पर रखा गया था। उस समय पर इस पर कोई भी शिखर नहीं था। इस टेम्पल पर ऊपर जो होता है ना, इस प्रकार से यहाँ पर इस टेम्पल पर ऊपर कोई शिखर नहीं देखने को मिला था, कोई स्पायर नहीं था। ये टेम्पल बेसिकली गुप्ता पीरियड से भी पहले का देखने को मिलता है। हालांकि इस टेम्पल को बाद में डिस्ट्रक्ट कर दिया गया था, यानी तोड़ा गया था। थर्टीन सेंचुरी के अंदर ये जो टेम्पल कॉम्प्लेक्स है इसको तोड़ दिया गया था टर्क रूलर के थ्रू। टर्क रूलर जिसका नाम था शम्स उद्दीन इल्तुतमिश, इसके थ्रू यहाँ पर इसको तोड़ दिया गया था उज्जैन के अंदर इस टेम्पल को। लेकिन बाद में यहाँ पर आप देख पाओगे प्रेजेंट डे में ये जो टेम्पल बना हुआ है पांच मंजिला का आपको ये पूरा टेम्पल देखने को मिलेगा, इसको बाद में बनाया गया था। बाद में रीडेवलप किसने किया है, तो बाद में यहाँ पर डेवलप किया गया था मराठा जनरल रणोजी शिंदे के थ्रू 1734 में, ठीक है ना। तो ये बात यहाँ पर आप लोग ध्यान में रख सकते हो। Maharashtra style of temple architecture में ये आपको देखने को मिल जाता है। क्लियर हो गया। तो ये कुछ रेलिवेंट आर्टिकल्स थे आज के, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे, इनका डिस्कशन हम लोग को करना था। आज का वीडियो मुझे नहीं पता इतना क्यों लेंदी बना है, पता नहीं वीडियो की क्वालिटी क्या चल रही है। पता है अब मेरी नज़र पड़ रही है कि ये वीडियो पाँच जी बी का बन चुका है, अब पता नहीं अपलोड कैसे होगा यार। आज पता नहीं हुआ क्या ये, शायद क्वालिटी पता नहीं कैसी है, समझ में नहीं आ रहा। चलो देखते हैं फिलहाल अभी, और यहीं पर लेक्चर को समाप्त करते हैं। वैसे एक आर्टिकल और था उसको डिस्कस करने बैठा तो ये छः जी बी का वीडियो हो जाएगा और फिर अपलोड करने में बहुत परेशानी होगी, ठीक है ना। चलो फिलहाल यहाँ पर अभी हम इतने को वीडियो को रोकते हैं और जो एक आर्टिकल बाकी रह जाएगा ये भी अच्छा आर्टिकल है, वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग को लेकर, ये बेसिकली यहाँ से शुरू होता है। इसको मैं कल कवर करता हूँ, आपके बाकी पीडीएफ के अंदर इसको प्रोवाइड करवा दूंगा, पीडीएफ में से आप ले सकते हो, पढ़ सकते हो अगर पढ़ना चाहते हो तो। Now make sure करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको आप लोग प्रेस कर दो, और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।